Hello everyone, welcome back to my channel Homeo Clinic at Home. आज हम लोग ये जानते हैं कि भारतवर्ष में विंटर का सीजन चल रहा है और इसमें ठंड लगने से अनेक बीमारियां पैदा हो रही। उनमें से एक है गले में ठंड लगने के कारण Tonsilitis. तो फ्रेंड्स, आप समझ गए होंगे आज मैं जिस डिजीज़ के बारे में आपको बताने जा रहा हूं उसका नाम है Tonsilitis. इससे पहले कि मैं इस पर चर्चा शुरू करूं, आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा लें। तो अब हम जानते हैं कि टॉन्सिल होता क्या है और ये कहाँ होता है। सबसे पहले ये जानते हैं कि टॉन्सिल होता कहाँ है। टॉन्सिल जो है वो हमारे गले के पिछले भाग में, यानी अंदर थ्रोट में, दोनों तरफ दोनों तरफ लिम्फ टिश्यू से बना हुआ एक दोनों तरफ का एक ग्लैंड्स के तरह है। फ्रेंड्स, अब हम ये जानेंगे कि ये Tonsilitis कैसे हो जाता है। तो Tonsilitis, पहले टॉन्सिल प्लस आइटिस, आइटिस का अर्थ है inflammation, tonsil plus itis in Tonsilitis. अब हम जानेंगे कि Tonsilitis होने का कारण क्या है। तो सबसे पहले जानते हैं कि ये, सबसे पहले जान लेते हैं कि Tonsilitis is the first defence of our lungs, bronchial tubes and intestine. तो फ्रेंड्स, इससे हमारी रक्षा करता है, इन पर कोई इन्फेक्शन न हो, इससे हमारी रक्षा करता है टॉन्सिल। और इन इन्फेक्शनों के कारण, इन इन्फेक्शन के कारण आपको Tonsilitis हो जाता है, यानी खुद को वो बीमार कर लेता है, लेकिन आपके लंग्स, ब्रोंकियल ट्यूब्स और इंटेस्टाइन को खतरे से बचा लेता है। अब जानेंगे कि Tonsilitis हो जाने के बाद आपको कौन-कौन सी तकलीफ होगी। उनमें प्रमुख है गले में दर्द, बुखार, खांसी, सर्दी, पेट दर्द, उल्टी भी हो सकता है। इस तरह की तकलीफ़ें Tonsilitis में होती हैं।
अब जानते हैं कि Tonsilitis कितने तरह का होता है। तो ये प्रमुख दो तरह के Tonsilitis होते हैं, अक्यूट Tonsilitis और क्रॉनिक Tonsilitis. अक्यूट Tonsilitis में आपको महीने में पाँच छः अटैक हो सकता है और क्रॉनिक में आपको साल दो साल में दो चार बार हो सकता है। तो ये हुआ इससे तकलीफ़। अब जानेंगे कि इससे बचाव के कौन-कौन से उपाय हैं। तो सबसे पहला है, गर्म पानी में आप नमक डालकर गराला करें, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ होगा। और साथ ही तुलसी और दालचीनी के काढ़ा बनाकर पिएं, इससे इन्फ्लामेशन तुरंत घट जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थे बचाव के कारण। अब हम जानेंगे कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ। तो अब हम जानेंगे होम्योपैथिक दवाइयाँ। उनमें प्रमुख है बराइटा कार्ब 200 पोटेंसी में एवरी टू डे इंटरवल्स पर दो दो बूंद सुबह खाली पेट में लें, इससे आपको Tonsilitis में बहुत आराम मिलेगा और साथ ही ठीक भी हो जाएगा। दूसरी दवा है बराइटा म्यूर। इसमें टॉन्सिल काफ़ी सूज जाते हैं, फूल जाते हैं, तो ऐसी अवस्था में आप बराइटा म्यूर 200 पावर में हर दो दिन बीच करके सुबह खाली पेट में दो बूंद लें, इससे भी काफ़ी लाभ होगा। अब अब आप ये भी जान लें कि कभी कभी तेज़ Tonsilitis के आक्रमण के कारण दोनों तरफ के गले में ग्लैंड सूज जाते हैं। तो अगर आपका दाहिना ग्लैंड सूजा हो तो आप मर्क आयोड 200 पोटेंसी में एवरी टू डे इंटरवल पर सुबह नाश्ता के बाद दो बूंद लें, इससे आपके ग्लैंड्स और टॉन्सिल को ठीक होने में बहुत मदद मिलेगा। अगर आपके लेफ्ट गले का ग्लैंड सूज गया हो तो आप मर्क बिन आयोड 200 पोटेंसी में एवरी टू डे इंटरवल पर दो बूंद सुबह नाश्ता के बाद लें। अगर Tonsilitis के कारण दर्द में आपका दर्द अगर गले से लेके कानों तक पहुंचे और अगर ज़्यादातर राइट टॉन्सिल सूजे हों तो आप फाइटोलक्का 200 पोटेंसी में एवरी टू डे इंटरवल से आप दो बूंद सुबह खाली पेट में लें, इससे भी अत्यंत लाभ होगा। फ्रेंड्स, अगली दवा है कैलीम्यूर। कैलीम्यूर 200 पोटेंसी में आप एवरी टू डे इंटरवल्स पर दो बूंद सुबह खाली पेट में लें, इससे लाभ होगा। साथ ही फेरम फॉस और साइलेसिया फेरम फॉस थ्री एक्स और साइलेसिया टू हंड्रेड एक्स में दो दो टैबलेट दोनों में से तीन बार रोज़ गर्म पानी से लें। इससे भी आपको चुभने वाली Tonsilitis में बहुत मदद मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ दवाइयाँ। अब अब मैं आपसे अनुरोध करूँगा कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर कोई और तरह के दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको अगले वीडियो में इसका जवाब दूंगा। धन्यवाद।